दोस्तों इस video me aap सीखेंगे, समझेंगे और जानेंगे कि electric geyser का wire connection किस तरह से किया जाता है, electric geyser के सभी part को किस तरह से चेक किया जाता है और यदि आपका geyser खराब हो जाता है तो आप किस तरह से उसका repair कर सकते हैं। तो दोस्तों यह सभी जानकारी आपको इस video में मिलने वाला है diagram के जरिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलो दोस्तों video स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, हमने यहाँ पर electric geyser का diagram बनाया है और इसमें जो मेन मेन पार्ट होते हैं दोस्तों उसका अलग से diagram बनाया है। तो हम आपको पहले बता देते हैं कि इसमें कौन कौन सा पार्ट लगा हुआ रहता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो लेफ्ट में जो पार्ट लगा रहता है वह इसका थर्मोस्टेट होता है और उसके बाद जो बीच में पार्ट लगा होता है दोस्तों यह इसका एलिमेंट होता है, यह पानी को गर्म करता है। और इस पार जो आप देख सकते हैं जो पार्ट लगा हुआ यह आपका दूसरा थर्मोस्टेट होता है जिसे हम कट ऑफ भी कहते हैं। तो दोस्तों ये जो पार्ट होता है इसके अंदर लगा हुआ रहता है। दोस्तों हम इसका कनेक्शन करना बताएंगे, उससे पहले हम क्या करेंगे, ये इसका जो इस पार्ट का जो कार्य है उसे हम पहले समझ लेते हैं, उसके बाद इसका कनेक्शन करना सीखेंगे। दोस्तों जैसे कि हमारा थर्मोस्टेट होता है वह अगर पानी हमारा 65 डिग्री तक गर्म हो जाता है तो यह ऑटोमेटिक पावर को कट कर देता है। और इसके बाद जो दूसरा थर्मोस्टेट होता है दोस्तों उसे हम कट ऑफ भी कहते हैं। अगर हमारा थर्मोस्टेट किसी कारणवश ख़राब हो जाता है तो उस कंडीशन में ये जो हमारा दूसरा थर्मोस्टेट होता है जिसे हम कट ऑफ कहते हैं, और जब हमारा पानी 100 डिग्री तक चला जाता है तो वह ऑटोमेटिक यहाँ से पावर को कट कर देता है। और दोस्तों ये तीसरा आप देख सकते हैं यह इसका एलिमेंट है जिससे पानी गर्म होता है। तो दोस्तों ये जो इस प्रकार से इसका कार्य होता है। अब हम इसका कनेक्शन करना पहले सीख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले कनेक्शन आपको फेज के सप्लाई देना और सबसे पहले आपको जो थर्मोस्टेट होता है उसका किसी भी एक पॉइंट में आपको फेज की सप्लाई के लिए यहाँ पर जोड़ देना है। तो इस प्रकार से हमने थर्मोस्टेट के किसी भी एक पॉइंट में यहाँ पर सप्लाई दे दिया फेज के लिए। अब इसके बाद जो दूसरा टर्मिनल बचता है दोस्तों वहाँ से आपको जो दूसरा थर्मोस्टेट है जिसे हम कट ऑफ कहते हैं उसके किसी भी एक पॉइंट में आपको ले जाकर जोड़ देना है। तो इस प्रकार से हमने ये जो दूसरा थर्मोस्टेट है उसका पॉइंट में जोड़ दिया है। दोस्तों ये जो थर्मोस्टेट होता है वह करंट को एक सिरे से दूसरे सिरे तक पास करता है और जो दूसरा थर्मोस्टेट है वह भी एक सिरे से दूसरे सिरे तक करंट को पास करता है। तो अब क्या करेंगे, जो दूसरा थर्मोस्टेट के जो एक पॉइंट बचा है वहाँ से हम जो हमारा एलिमेंट है उसका किसी भी एक पॉइंट में आपको जोड़ देना है। आपको सोचना नहीं है कि आप मैं किस में जोड़ूं किस में जोड़ूं, आपको किसी भी एक पॉइंट में जोड़ देना है इस तरह से। तो इस तरह से हमने फेज की कनेक्शन कर दिया है। अब न्यूट्रल के सप्लाई के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एलिमेंट का एक पॉइंट बचा हुआ है फेज की सप्लाई जोड़ने के बाद, तो हम उसी पॉइंट में सीधे हम न्यूट्रल की सप्लाई यहाँ पर जोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से इसका कनेक्शन सीरीज में हुआ रहता है जो electric geyser हुआ रहता है उसका। अब इसके बाद दोस्तों इसका इंडिकेटर का कनेक्शन करना बताएंगे।
तो दोस्तों इसमें दो इंडिकेटर लगा हुआ था, एक रेड वाली पावर एलईडी और दूसरा ग्रीन वाली, जो जिस समय हमारा पानी गर्म हो रहा होता है उस समय यह इंडिकेट करता है। अगर हमारा पानी गर्म करना बंद हो जाता है तो ये इंडिकेटर है वह बंद हो जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा पावर एलईडी है उसका कनेक्शन कैसे करना है उससे आपको बता देते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा रेड एलईडी है उसका एक वायर को आपको सीधे जो फेज की सप्लाई के लिए हमने यहाँ पर फर्स्ट में जोड़े थे, जहाँ पर हमने सीधे थर्मोस्टेट के एक पॉइंट में यहाँ पर जोड़े थे, उसी पॉइंट में आपको यहाँ पर फेज की सप्लाई एलईडी में दे देना है। और जो दूसरा वायर बचता है रेड एलईडी का, उसे हम न्यूट्रल के सप्लाई के लिए सीधे जो हम न्यूट्रल के सप्लाई जोड़े हैं एलिमेंट के एक पॉइंट के साथ वहीं पर जोड़ देना है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो एलईडी होता है सीधे फेज और न्यूट्रल के साथ जुड़ा हो रहता है, जिससे कि हमें इंडिकेट करता है कि इस geyser में जो सप्लाई है वह जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो अब इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो हमारा ग्रीन एलईडी है जो कि पावर कट होने के बाद ऑफ हो जाता है, उसका कनेक्शन करेंगे तो उसका एक वायर को आपको यहीं से न्यूट्रल दे देना है। और इसका दूसरा वायर है दोस्तों, उससे आपको क्या करना है, जो थर्मोस्टेट का जो अंदर वाला वायर है, जो हमने फेज की सप्लाई दिया है, जहाँ से हमने दूसरे थर्मोस्टेट में ले गए हैं, वहाँ पर आपको जोड़ना है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर जोड़ रहा हूँ, यहाँ पर आपको इस पॉइंट में जोड़ना है, आपको इस पार नहीं जोड़ना है, आपको थर्मोस्टेट के उस पार जोड़ना है। जिससे कि क्या होगा दोस्तों, जैसे कि हमारा थर्मोस्टेट 65 डिग्री तक गर्म करने के बाद ऑफ कट ऑफ हो जाता है, तो जिससे कि जो फेज की सप्लाई होगा वह आगे नहीं जाएगा, और आगे फेज की सप्लाई ना जाने के कारण जो हमारा ग्रीन एलईडी है वहाँ पर करंट नहीं जाएगा, जिससे कि वह ऑफ हो जाएगा। और जिससे कि हमें पता चलेगा कि हमारा जो geyser है वह पूरी तरह से गर्म कर चुका है, अब ऑफ कंडीशन में यह हमें बताएगा जो ग्रीन एलईडी है वह। दोस्तों ये है आपका सप्लाई पिन जिससे आप सप्लाई देंगे। तो इस तरह से दोस्तों इसका कनेक्शन किया जाता है। अब दोस्तों हमें ये बताएंगे कि इसके पार्ट को आप किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे आप सीरीज बल्ब के जरिए चेक कर सकते हैं या मल्टीमीटर के थ्रू भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप मल्टीमीटर के थ्रू चेक करना चाहते हैं तो आप कंटिन्यूटी मोड पर ही इसके सारे पार्ट को चेक कर सकते हैं। तो आपको कंटिन्यूटी मोड पर इस तरह से सेट कर देना है। तो जैसे आप थर्मोस्टेट को चेक करना चाहते हैं तो आप दोनों पॉइंट में दोनों प्रॉब को रखिएगा, वहाँ पर आपको कुछ कंटिन्यूटी बताएगा बीप साउंड के साथ, अगर सही रहेगा तो, अगर बीप साउंड नहीं बताता तो वह ख़राब हो चुका है। इसी प्रकार से आप जो दूसरा थर्मोस्टेट होता है जिससे हम कट ऑफ करते हैं उसके दोनों पॉइंट में रखना है, इसमें बीप साउंड आएगा और कंटिन्यूटी बताएगा अगर सही रहेगा तो। और इसी प्रकार से आपको जो एलिमेंट है उसके दोनों प्रॉब में रख, दोनों पिन में रखना है, वहाँ पर भी आपको कंटिन्यूटी बताएगा अगर सही रहेगा तो। तो इस प्रकार से आप इसके पार्ट को चेक कर सकते हैं। अब अगर आपको एलईडी को चेक करना है तो आप एलईडी के दोनों वायर को, दोनों प्रॉब को अल्टी पल्टी करके चेक करें। हो सकता है एक तरफ आपका कंटिन्यूटी या इसका जो लाइट है वह हल्का से ग्लो ना हो, तो आप दोनों एलईडी को दोनों वायर में, दोनों प्रॉब में अल्टी पल्टी करके यहाँ पर चेक करें। इसमें आपको एक तरफ कंटिन्यूटी बताएगा या आपका जो बल्ब है वह हल्का सा ग्लो करेगा।
तो दोस्तों इस तरह से आप इसके सभी पार्ट को मल्टीमीटर के थ्रू चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों मान लो कि आपका geyser ख़राब हो चुका है तो आपको कैसे पता करना कि कौन सा पार्ट ख़राब है। तो उस समय आपको यह ध्यान देना है कि आपका geyser ख़राब है तो क्या आपका रेड एलईडी जो पावर एलईडी है वह जल रहा है या नहीं जल रहा है। अगर आपका रेड एलईडी नहीं जल रहा है तो चांस है दोस्तों आपका जो सप्लाई वाला वायर है वह ख़राब हो चुका हो। तो दोस्तों आपको सप्लाई वायर को चेक करना होगा। तो आपको क्या करना है, सप्लाई वायर के एक टर्मिनल में यहाँ पर रखना है और दूसरे प्रॉप को जो यहाँ पर फेज की सप्लाई हमने यहाँ पर जोड़े यहाँ पर रखना है और यहाँ न्यूट्रल की सप्लाई दिया यहाँ पर रखना है। यानी कि आपको दोनों जगह प्रॉप को रख के देखना है। आपको एक जगह आपको कंटिन्यूटी बताएगा और दूसरे पिन को यहाँ पर चेक करना, तो फिर भी आपको दोनों जगह चेक करना है इस प्रकार से। तो इससे पता चल जाए कि आपका सप्लाई वायर सही है या नहीं है। अगर इसमें कंटिन्यूटी बताता है तो यह सही है, अगर नहीं बताता तो यह ख़राब है। तो आप इस सप्लाई वायर को चेंज करके इसका repair कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे कि मैंने आपको इसके सभी पार्ट को चेक करना बता दिया, फिर भी आपको बता देता हूँ कि अगर आपको थर्मोस्टेट को चेक करना है तो आप इसका दोनों पिन में इस तरह से रखें, आपको कंटिन्यूटी बताएगा। अगर सही रहेगा तो इस तरह से आप इसका जो एलिमेंट है उसे भी चेक कर सकते हैं। अगर यह सही रहेगा तो आपको कंटिन्यूटी बताएगा, अगर ख़राब है तो इसमें कंटिन्यूटी नहीं बताएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप इसके सभी पार्ट को चेक कर सकते हैं। जो पार्ट आपको कंटिन्यूटी नहीं बताता है तो वह ख़राब हो चुका है, आप उसको चेंज करके अपने geyser का जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके geyser में कोई अन्य प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हो सके तो हम उस टॉपिक पर भी video बनाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।